Like, and subscribe TBT.
Share. Don't forget to press the bell icon.
Hello everyone, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ और सेहतमंद होंगे और रख रहे होंगे अपना ढेर सारा ख्याल। TBT चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। उम्मीद करते हैं कि TBT के वीडियोस आपको पसंद आ रहे होंगे। और आज जो है हम लंच के लिए बनाने वाले हैं bharva baigan, baingan और आलू दोनों। आ, हम लोग इसे कलौंजी कहते हैं, आप लोग क्या कहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए किचन में बनाते हैं।
तो यहाँ पर देखिए कलौंजी बनाने के लिए हमने baingan लिया है, आलू है और लहसुन, हरी मिर्च ली है। लहसुन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा इसमें। और ये एक प्याज, प्याज ऑप्शनल है, आप चाहें तो ना डालें, बहुत लोग नहीं डालते हैं लेकिन हम लोगों को पसंद है तो इसलिए डालते हैं। और प्याज जो है मसाले को थोड़ा बाइंड करने में भी हेल्प करती है। तो अब हम तैयार कर रहे हैं अपने मसाले। तो यहाँ पर देखिए हमने धनिया डाल दिया है साबुत, और ये सौंफ ली है, और ये है मंगरेल अनियन सीड्स। ये सारे अचार वाले मसाले हैं, एक तरह से अचारी baingan और आलू तैयार हो रहे हैं हमारे। अभी हमने अजवाइन डाल दिया है और अब हम ऐड करेंगे इसमें जीरा। आपको अगर कम मसाले पसंद हैं तो आप उस हिसाब से मात्रा रखिएगा। और अभी हम इसमें काली मिर्च भी ऐड कर रहे हैं। काली मिर्च सिर्फ फ्लेवर के लिए ऐड करेंगे। और अभी देखिए हम राई ऐड कर रहे हैं। ये मसाले बहुत ही टेस्टी लगते हैं और ड्राई रोस्ट करेंगे हम इन्हें। किसी भी रेसिपी में जब हम आ, मसालों को ड्राई रोस्ट करके डालते हैं तो उनका एक अलग तरह का स्वाद आता है, एक अलग तरह की ताजगी आती है उस रेसिपी में। और यहाँ पर देखिए हम आलू और baingan में अच्छे से एक चीरा लगा लेते हैं, एक कट लगा लेते हैं, ताकि हम उसमें जो हमारे मसाले तैयार होंगे, अभी वो मसाले ठंडे हो रहे हैं, उसके बाद उनको हम अच्छे से ग्राइंड करेंगे, तब तक हम ये काम कर लेते हैं।
baingan की ये जो डंठल है, कुछ लोग इसको पूरा रखते हैं जब kalonji बनाते हैं, तो यहाँ पर हमने हल्का सा इसको काट दिया है। आप चाहें तो इन्हें रख सकते हैं पूरा, चाहे तो पूरा भी आप काट सकते हैं उसको, ये आपकी मर्ज़ी है। तो यहाँ पर देखिए, जो मसाला हमने ड्राई रोस्ट किया था उसमें हमने लहसुन, हरी मिर्च और प्याज मिलाकर अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। बहुत महीन नहीं पीसना है, पेस्ट नहीं बनाना है, थोड़ा दरदरा ही रखना है। और यहाँ पर हमने हल्दी ऐड कर दी है और नमक। नमक का स्वाद इसमें थोड़ा चटक ही रखना पड़ता है। और ये यहाँ पर हमने हींग ऐड कर दी है। हींग ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये मसाला बहुत ही अच्छा मसाला बनकर तैयार हुआ है और जब ये baingan और आलू के साथ पकता है और इसकी खुशबू, इसका फ्लेवर baingan और आलू में अच्छे से रच बस जाता है तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। मस्ट ट्राई रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करिएगा। यहाँ पर हमारा मसाला रेडी हो गया है। अभी हमारे पास आ, कुछ खट्टा नहीं था, यानी खटाई, आम की खटाई जो होती है वो नहीं थी, या जो मार्केट में अमचूर पाउडर मिलता है वो भी नहीं था। तो यहाँ पर हमने ये आम का अचार हमारे पास था, उसका मसाला डाल दिया है इसमें, तो इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। आप नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब हमने देखिए मसाले भरने शुरू कर दिए हैं। आलू में ये हमने भरना शुरू किया है पहले, और पहले हमने चम्मच से भरना शुरू किया था, लेकिन चम्मच से अच्छी प्रकार से नहीं हो रहा था, क्योंकि जो बात हाथों में है वो चम्मच और छुरी में कहाँ है। तो हाथों से अच्छी प्रकार से हम इसे फिल कर पा रहे थे। देखिए एक एक करके हम इसी तरह से अपना सारा जो baingan और आलू है तैयार कर लेंगे।
अब यहाँ पर हमारी कढ़ाई गर्म हो चुकी है और हमने उसमें सरसों का तेल डाला है। ये रेसिपी सरसों के तेल के साथ ही बनाइएगा, बहुत अच्छी बनेगी। और इसमें थोड़ा सा तेल ज़्यादा लगता है क्योंकि ये सारी चीज़ें तेल में ही पकेंगी, इसमें कोई पानी यूज़ नहीं होगा। और देखिए अब हमने इसमें आलू डालना शुरू किया है और इसे पकने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है कि आलू भी छोटे लिए हमने और baingan तो जल्दी पक ही जाता है। और सारी चीज़ें देखिए अच्छे से इसमें रख दी और जो मसाला बचा था हमारे पास वो भी हमने ऊपर से डाल दिया है। तो ये भी अच्छे से पक जाएगा और बहुत अच्छा टेस्ट देगा। तो अब हम इसे कवर कर देंगे और अच्छी प्रकार से पकने देंगे। सात से आठ मिनट में पक के तैयार हो जाएगी हमारी kalonji. और यहाँ बीच में हम एक, एक बार इसे हमने टर्न भी किया था ताकि दोनों साइड से अच्छे से पक जाए। और देखिए baingan आधे पक भी चुके हैं और वापस से ढक दिया है। बस थोड़ी ही देर में तैयार हो जाएगी। और यहाँ पर देखिए हमारी kalonji पूरी तरह से तैयार हो चुकी है। देखिए इसका कलर भी चेंज हो चुका है और टेस्ट में बहुत ही अच्छी लगती है। और।
तो देखा आपने कितना इजीली बन गया ये aloo baigan. और ये bharva aloo baigan कहिए, कलौंजी कहिए, ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और दाल चावल के साथ तो कहना ही क्या। आप इसे बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं, दो तीन दिन तक ये ख़राब नहीं होता है क्योंकि इसमें बहुत सारे मसाले पड़े हैं। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि नए वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। अपने फैमिली दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सब रखें अपना ढेर सारा ख्याल, सुरक्षित रहें। Thank you.